नमस्कार आप देख रहे हैं YIS News मुरादाबाद में गुरुवार को विश्व हिंदू परिशद वबजरंग दल के कार्यकरताओं ने कलेक्टरेट पर प्रदर्शन कर जिलादेकारी को ग्यापन सौप कर रामलला की प्रान प्रतिष्था वाले दिन महानगर में मीट की दुकानों को बंद कराये जाने की मांद की इस दौरान महानगर सयोजक बजरंग दल अभिनव भतनागर ने बताया कि 22 जनवरी को योध्या में श्री राम के बाल रूप नूतन विग्रह की प्रान प्रतिष्ठा की जाएगी इस अवसर पर पूरे देश में आनंद महोत्सव का वातावरन होगा कहा कि प्रान प्रतिष्ठा के दिन राम भाक्त अपने अपने महला कॉलोनी में स्थित मंदिरों में पूजा अर्चना करेंगे इसलिए मीट की दुकानों को बंद कराया जाए इस दौरान जैदेव यादव, रोहित मदान, गोविंदा, मोनू, सोनू राजपूत, पवन कुमार, देवेश कुमार राना, सचिन, आदित्य भटनागर, कमल कश्यप, विनोध सैनियादी मौजूद रहे जर्चिना करेंख, जर्चिना, सचिना Lebens प्रोइद मदान, मैं मानगर शुरक्षा पुरुमु को बजरंग दल्भ, हमने ड्यम साब को ग्यापन दिया है, जिसमें राम जनुम भूमी के 25 बाइस जनुमरी को हो रही जा रही है, उसमें हम लोग ने मानने हैं डियाम साब से अग्रह काया है कि महानगर के मंदिरों के आसपास के सफाई विवस्ता, सुरक्षा और जल विवस्ता और बिजली विवस्ता सुचारू रूप से होनी चाहिए जिससे लोग 22 जनबरी महुष सब अपने टीवी पर एलेडी पर